आप देख रहे हैं वार्ता 24 बात है 1916 की उस समय कम्यूनिस्ट पार्टी ओफ इंडिया यानि कि माकसिस्ट के नेताओं ने बड़े जिम्मिदारों और सरकार के खिलाफ हधियार उठा लिये थे इन में से मुख्य रूप से तीन नेता थे चारू मजूमदार, कानू सान्याल और जंगल संथाल इनका सबका मकसद था कि बड़े जमिदारों से जमीन चीन कर किसानों और भूमिहीन मज़दूरों में बराबर बराबर बाण देना तब से सिली गुडी किसान सभा के अध्यक्ष जन संथाल ने इसके लिए लोगों को एक जुट करना शुरू कर दिया ऐसा माना जाता है कि इस नकसलवाद आंदुलन के पीछे अधूरे क्रिशी सुधार थे बेतहाशा गरीबी, भूमिहीन किसानों का शोशन जिन में जादातर दलित और आदिवासी थे आजादी के बाद क्रिशी सुधार के रूप में सरकार ने जमीदारी सिस्टम को खतम कर दिया लेकिन जमीन का बटवारा सही तरीके से नहीं किया गया था जमीदारी सिस्टम खतम करने और खृषी सुधारों ने नए और अमीर किसानों को पैदा कर दिया ये वो किसान थे जो गरीबों से अपने खेतों में मजदूरी करवाते थे लेकिन उसके साथ अपना हिस्सा साजा नहीं करते थे जबकि असल में मेहनत ये मजदूर ही करते थी नतीज़ा ये हुआ कि जमीदार अमीर होते गए और भूमीहिन मजदूर खाने को तरसते रहे पूरी तरसे खेती पर निर्भर लोगों में गरीवी का अस्तर कथित तौर पर पंचान ने फीजदी से ज़ादा हो गया था असंतोश उबल पड़ा नकसल बाड़ी आंदोलन सिर्फ और सिर्फ सामाजिक आर्धिक सुधार का गुस्सा था नकसली आंदोलन के नेता मजूमदार और सन्यार चीन के कम्मिनिस्ट नेता माउच से तुंग जिसे माउच जेडौंग भी कहा जाता है उससे सबसे अधिक प्रभाविक थे ये उसी के सिधान को लेकर आगे बड़े इसलिए हम नकसलवाद को माउवाद भी कहते हैं इसका सिधान था कि सरकार के खिलाब सीधी लड़ाई संभव नहीं है इसलिए मनो वैग्यानिक तोर पर इनसे लड़ा जाना चाहिए इसमें सरकार नहीं बलकि उसकी इच्छा शक्ती पर आकर्मन की बात कहीं है करीबन 50 साल पहले शुरू हुआ नकसलवाद आज तक नासूर बनकर देश को चुब रहा है हालात ये हैं कि ये खूनी संघर्ष वाला आंधोरन कई राज्यों में फैल चुका है और इसका नेटवर्क खतम होने का नाम नहीं ले रहा है देश के करीब 11 राज नकसलवाद से प्रभावित है 36 गड़, जहार, खंड, ओड़िशा और बिहार जैसे राज्यों में नकसली घटनाएं सबसे ज़ादा देखने को मिलती है यहां के कई इलाकों में नकसलीओं का काफी ज़ादा खौफ है नम्ब पाइव, ततकालीन और अन्य सरकारों ने क्या एक्शन लिया नकसल आंदोलन असल में आजादी के बाद से ही भड़कने लगा था लेकिन इसे सरकार ने कमतर आंका नकसल बाड़ी आंदोलन के लगभग तीन हफते बाद जून 1967 में ततकालीन केंद्री ग्रे मंद्री वाई बी चमहाण ने लोकसभा में बताया था कि असल में ये स्थानिय समस्या थी और पुलिस को इससे सक्ती से निपटना चाहिए था हलाकि इसके बाद सरकार का इस पर ध्यान गया और 2008 में ततकालीन प्रधान मंत्री मनमोहन सिंग ने माववादी हिंसा को देश की आंतरिक सुरक्षा के लिए सबसे बड़ा खत्रा बताया तबसे ही सरकार ने इसे कम करने के लिए बहुत कोशिश की जिसने माववाद प्रभाव को कम करने में मदद की 2009 में ततकालीन ग्रह मंत्री ने संसद में बताया था कि देश में माववाद प्रभावित जिलों की संख्या 223 थी इसी साल 21 मार्च को ग्रह मंत्राले ने लोग सभा में बताया कि अब देश के 10 राज्यों के 70 जिलों में नकसलवाद है मोधी सरकार भी नकसलवाद पर नकेल कसने का काम कर रही है जिसमें मोधी सरकार द्वारा कई खुफिया मिशन को अंजाम देने के लिए एक स्पेशल टीम गठिट की गई आज वारता 24 में इतना ही अगर आपको जानकारी पसंद आई हो तो इसे लाइक कीजेगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजेगा इसी तरह की खबरें और जानकारी के लिए देखते रहिए वारता 24 और सब्सक्राइब कीजे